अब देखो जो हमारा अगला question है वो है example 12.13 इसमें बोला गया है एन electric refrigerator rated 400 watt operates 8 hour per day What is the cost of the energy to operate it for 30 days at rupees 3.00 per kilowatt hour मतलब कि कोई electric refrigerator है जिसकी जो power rating है 400 watt तो power कितने हो गई 400 watt अब इसको हर रोज 8 गंटे चलाया जाए और इसी तरह से मतलब हर रोज 8-8 गंटे के हिसाब से 30 दिन total चलाया जाए तो total cost कितनी आएगी energy की अगर 1 kilowatt hour की जो cost है वो 3 rupees दी गई हमें तो मतलब कितनी जो cost है cost of 1 kilowatt hour वो कितनी बताएगी हमें 3 rupees तो पहले पता लगाते हैं कितने kilowatt hour energy consume होई है ठीक है उसके लिए आप क्या करोगे power आपको पता है time भी आपको पता है time क्या है 8 गंटे एक दिन में ठीक है 8 hour एक दिन में लगेंगे लेकिन ऐसे ऐसे 30 दिन तक चलाया जाता है यह तो भाई 30 दिन में कितना हो जाएगा हर रोज 8 गंटे है 30 दिन में 30 इंटू 8 आठ तिया कितना 24 तो 240 आर ठीक है इतना तो total time आ गया अब मुझे energy निकाल लिए है आपको पता भाई energy क्या होता है power into में time या फिर work done जो हो रहा है वही energy में convert हो रहा है मैंने आपको फॉर्मला बता है था work is equal to power into time या फिर आप ऐसे भी कह सकते हो कि power किसके बराबर होती थी rate of consumption of energy यह निए energy divided by time होता है power तो divide में जो time इधर ले आओ multiply में आ जाएगा तो यह फॉर्मला आपको याद रखना है ठीक ह तो यहाँ से अब देखो क्या होगा यहाँ से होगे भई energy is equal to power कितनी 400 watt time कितना 240 गंटे क्योंकि हमें यहाँ फिलो वाट आर में निकालना है तो देखो अभी यह किस में आया है अभी यह watt में है यानि कि w लिख दो और यह time जो है आर में है w h यह निए watt आर में है अभी kilo न 96 होता है फिर एक दो तीन जिरो लोगा होगा एक दो तीन जिरो यह क्या है वाट आर अब हमें kilowatt बनाना है kilo को मतलब मैंने आपको पिछली वीडियो में बता है हजार ठीक है मतलब यहाँ पे आपको 1000 डूणना होगा तो 1000 आपको सीधा सीधा दीख रहा है ठीक है और समझान टोटल कोस्ट टोटल कोस्ट टोटल कोस्ट मतलब कितने kilowatt बढ़ रहे है 96 kilowatt आर और एक kilowatt आर की कोस्ट हमें बताय गे थी उपर 3 रूपए आपने देखा था तो इसको 3 से multiply कर लो 3618 का 8 carry 1 390 27 और 1 288 रूपी इस टोटल कोस्ट आजएगी ठीक है ना क्यूंकि एक kilowatt आर की क मिलते हैं फिर अगले वीडियो में तब तक के लिए गुल बाए